जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों मैं रे आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म Achieve CAPF CDS पर। दोस्तों आज की वीडियो थोड़ी सी हमारी अलग होने वाली है। आज मैं यहां पर ना ही कोई एनालिसिस डिस्कस करने वाला हूं, ना ही कोई सोर्स वीडियो दिखाने वाला हूं और ना ही आपको किसी एनसीईआरटी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। आज मैं दिखाने वाला हूं हमारा और आपका कुछ नया इनिशिएटिव जो आपके लिए और हमारे लिए एग्जाम में गेम चेंजर साबित हो सकता है। तो बिना देरी के दोस्तों मैं शुरू करता हूं हमारी अपनी प्यारी एप्लीकेशन, अपना प्यारा घर, जहां पर हमें हर तरीके की CAPF CDS से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगी। आज मैं वो आपके सामने लेकर आया हूं आपको दिखाने की हमारा जो घर है, हमारा जो CAPF CDS का एक नया एप्लीकेशन लॉन्च होने जा रहा है, वो कैसा दिखता है, उसमें आपको क्या फायदे, क्या बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे, आप कैसे उसे डाउनलोड कर रहे होंगे, कैसे उसे अपने एग्जाम में यूजफुल बना रहे होंगे, वो सारी चीजें आज आपको एप्लीकेशन में देखने को मिलेंगी। तो चलिए देखते हैं दोस्तों हमारी एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड होगी, कैसे यूज में आएगी। तो दोस्तों आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाकर दोस्तों हमें सर्च करना है Achieve CAPF, जहां पर आपको हमारी अपनी प्यारी एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। दोस्तों यहां पर आपको और भी अदर एप्लीकेशंस देखने को मिल रही होंगी। तो आपने सर्च किया है तो आपको Achieve CAPF की एप्लीकेशन ऊपर ही नजर आ रही होगी। इसे मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो आपको यहां पर सीधे ओपन करना है इसे। जब आप ओपन करेंगे तो आपको हमारा सिंबल देखने को मिलेगा, रजिस्टर और लॉगिन करने के लिए देखने को मिलेगा। तो आपको रजिस्टर कर लेना है, लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो रजिस्टर करेंगे, अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो यहां आप अपना फोन नंबर एंटर करेंगे। मैं अपना फोन नंबर एंटर कर देता हूं यहां पर जीरो सेवन डबल टू, ठीक है। जैसे ही आप फोन नंबर एंटर करेंगे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपका ओटीपी आपके सामने होगा। 5393 हमारा ओटीपी है, 5393, ठीक है। ओटीपी वेरीफाई करेंगे, अपना नाम, अपना phone number, email address, password और स्टेट यहाँ पर चूज करेंगे। ये थोड़ी सी ज़रूरी इंफॉर्मेशन है, इसे आपको अवॉइड नहीं करना है। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे हमने हमारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर पुट कर दी है, नाम, phone number, email ID, password और स्टेट। और फिर हम यहाँ पहुंच चुके हैं रजिस्टर पर। एक सेकंड में आपका जो पास यहाँ पर एप्लीकेशन है वो रजिस्टर हो चुकी है, ठीक है। आपका ऊपर नाम आ गया है हेलो रे, और ये है आपकी एप्लीकेशन Achieve CAPF का इंटरफेस, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं। यहां पर देखिए, यहां पर इस एप्लीकेशन को बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाया है दोस्तों, सिर्फ आपकी कन्वीनियंस के लिए इसे बहुत ही सिंपल रखा गया है। यहां पर हमने आपके कंटेंट के अकॉर्डिंग इसे 9 पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो दोस्तों इन 9 टाइल्स में सारा कंटेंट डिवाइड किया गया है, जहां पर पहली टाइल है पेड कोर्सेज की, दूसरी टाइल है टेस्ट सीरीज की, जिनके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट टाइल आपके लिए होती है दोस्तों वो है प्रीवियस ईयर पेपर्स की।
यहाँ पर आपको, आप क्लिक करेंगे तो आपको हर एग्जाम के प्रीवियस ईयर पेपर्स देखने को मिलेंगे, चाहे वो CAPF हो, CDS हो, एनडीए हो, सीआईएसएफ हो, सीएसई हो, सीजीएस कंबाइंड जियो साइंटिस्ट या ईपीएफ हो। आपको हर एग्जाम के क्वेश्चन पेपर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हर जगह आपको देखने को मिलेंगे, बट हमारी एप्लीकेशन में ऐसा क्या खास, क्या अलग होगा, तो मैं वो आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। सबसे पहली चीज, जब आप यहाँ पर CAPF में एंटर करते हैं दोस्तों, तो आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ 1, 2, 3, 4 साल के पेपर, यहाँ पर आपको 10, 12, 13, 15 सालों के पेपर आपको देखने को मिलेंगे, जो और कहीं शायद ही आपको ढूँढने पर मिले। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 22, 23, 2023 तक के आपके सभी पेपर्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, जब आप पेपर पर यहाँ पर क्लिक करेंगे 2023 पे, तो दोस्तों आपको 2023 का पेपर 1, 2023 का पेपर 2 तो देखने को मिलेगा, साथ ही साथ कैटेगरी वाइज आपको अलग-अलग टॉपिक, अलग-अलग सब्जेक्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे अगर आपको 2023 में आए साइंस के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं तो उसका पीडीएफ है, ज्योग्राफी का पीडीएफ है, हिस्ट्री का पीडीएफ है, polity, economics, current affair, maths, हर चीज को सेग्रीगेट किया गया है। आप यहाँ पर ओपन करके देख सकते हैं। साइंस के सब्जेक्ट वाइज सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत आसानी से, ठीक है। उसके बाद इसी तरीके से आप हिस्ट्री के सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2023 के देख सकते हैं। इस तरीके से सारे एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। दोस्तों अभी यहाँ पर इन्हें अपलोड नहीं किया गया है क्योंकि ये सभी डिवीजन करने में थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, हमें थोड़ा समय दें। ये सारी चीजें इस डिवीजन में आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये है पीवाईक्यूज की टाइल, जहां पर आपको सभी एग्जाम के पीवाईक्यू देखने को मिलेंगे। उसके बाद आते हैं दोस्तों करंट अफेयर। अब करंट अफेयर में दोस्तों सबसे पहले तो 2022 का डिटेल्ड डिस्कशन यहां पर करंट अफेयर का बताया गया है। इस तरीके का एक डिटेल्ड डिस्कशन हम 2023 के लिए भी करेंगे, जो कि जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। फिर बात की जाए मंथली पीडीएफ की, दोस्तों हमें एक टेंशन रहती है कि हर मंथ की पीडीएफ हमें चाहिए रहती है करंट अफेयर की, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी सारे मंथ की करंट अफेयर की पीडीएफ देख सकते हैं। इसी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर सभी मंथ की पीडीएफ देखने को मिलेंगी और साथ में इनकी क्विजेस भी फ्यूचर में यहाँ पर अपलोड की जाएंगी। तो एक मंथली क्विज मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूं कि किस तरीके से यहाँ पर मंथली क्विज देखने को मिलती है। जैसे हम जनवरी की मंथली क्विज पर क्लिक करेंगे पीडीएफ पर, तो यहाँ पर आपके सामने ये पूरी की पूरी मंथली मैगजीन पीडीएफ जो है सामने आ जाएगी। इसमें क्या है, जनवरी के हर डेट के आपके जो न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट न्यूज आई है वो सभी हाईलाइटेड न्यूज़पेपर क्लिप आपको यहाँ पर प्रोवाइड की है। जितनी भी इंपॉर्टेंट आपके न्यूज़पेपर में न्यूज जो काम की है वो डेली बेसिस पर, जैसे आपने पहली देखी 1 और 2 की, इसके बाद 3 और 4 जनवरी की, उसके बाद आप देखेंगे फाइव और सिक्स जनवरी की। इस तरीके से पूरी की पूरी जो जनवरी की पीडीएफ है आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है मंथली बेसिस पर, ठीक है। और भी फ्यूचर में जो मंथ बाय मंथ जो भी पीडीएफ्स आएंगी वो यहाँ पर आपको अपलोड कर दी जाएंगी। तो ये है हमारे करंट अफेयर का ऑप्शन। फिर आते हैं पीडीएफ क्लास नोट्स। यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट जो आपकी पीडीएफ्स रहेंगी वो यहाँ पर शेयर की जाएंगी। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट सेक्शन में आते हैं दोस्तों, वो है हमारा बुक्स का। आमतौर पर हमें बड़ा कंफ्यूजन रहता है दोस्तों कि कौन सी बुक्स पढ़नी है हमारे एग्जाम्स के लिए, तो वो कंफ्यूजन को दूर किया है हमने यहाँ पर। चाहे वो साइंस की बुक हो, चाहे वो ज्योग्राफी की हो, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, मैथ्स, अब आपको किसी से नहीं पूछना है कि मुझे कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए। आप जस्ट एप्लीकेशन में आएंगे, बुक सेक्शन को ओपन करेंगे। मान लीजिए आपको ज्योग्राफी के बारे में जानना है तो आप यहाँ पर व्यू सेक्शन पर जाएंगे और यहाँ पर आपको दिखेगा कि आपको class six, class seventh, eighth, nine, tenth, eleven, twelfth सारी की सारी ज्योग्राफी की बुक्स पढ़नी है और वो सारी एनसीईआरटी आपको यहाँ पर अवेलेबल है। आपके एक क्लिक पर सारी एनसीईआरटी यहाँ पर ओपन हो जाएंगी और ये बिल्कुल लेटेस्ट एनसीईआरटी है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई पुरानी एनसीईआरटीज आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। इस तरीके से आपको सेवन्थ, एट्थ, नाइन, टेंथ। अब समस्या ये आएगी कि इनको पढ़ना कैसे है, आपको वो नहीं पता होगा। तो सर ऊपर ही आपको स्ट्रेटेजी दी गई है, स्ट्रेटेजी की वीडियो आप उसे ओपन करेंगे, आपको किस तरीके से ज्योग्राफी को तैयार करना है उस चीज की स्ट्रेटेजी यहां पर हमने बताई है, ठीक है। तो यहां पर आप इसे ओपन करेंगे तो देखेंगे
आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म अचीव। ऑलमोस्ट सारी ओशियन और
ये दोस्तों आपको यूट्यूब पर भी देखने को मिल जाएंगी, बट यहां पर आपको एड फ्री वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो आपके ऊपर है, ये डिपेंड करता है कि आप यूट्यूब से देखना चाहते हैं या एप्लीकेशन से देखना चाहते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको हर किसी टाइल में, हर किसी ऑप्शन में आपको, जैसे साइंस का अगर आप ओपन करते हैं तो सारी बुक्स देखने को मिलेंगी जो आपको पढ़नी है, six, seventh, eighth, nine, tenth, और साथ में पढ़ने का तरीका, ऊपर साइंस की स्ट्रेटेजी, तो वो आपको देखने को मिलेगी। सेम प्रोसेस में आपकी ज्योग्राफी देखने को मिलेगी, सेम प्रोसेस में आपको हिस्ट्री देखने को मिलेगी। यहाँ पर हिस्ट्री की theme one, theme two, theme three पढ़नी है। स्पेक्ट्रम दोस्तों पढ़नी है, बट स्पेक्ट्रम एक कॉपीराइट इशू की वजह से हम यहाँ पर नहीं प्रोवाइड करा सकते, बट हमने आपको यहाँ बता दिया है कि आपके पास स्पेक्ट्रम की जो बुक है वो होनी जरूरी है, ठीक है। और साथ में ऊपर स्ट्रेटेजी। इस तरीके से आपका यहाँ पर पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, मैथ्स, इन सभी की बुक्स यहाँ पर अपलोड कर दी हैं। वीडियोस अभी अपलोड नहीं हुई हैं क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेटेजी अभी देना बाकी है, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पर सारी बुक्स हुई दोस्तों। उसके बाद है यहाँ पर हमारा पेपर टू कंटेंट का सेक्शन, जहां पर essay writing, argument writing, report, précis, reading, comprehension, grammar, आपके जो छह क्वेश्चन पेपर टू में आते हैं उसके बेसिस पर इसे डिवाइड किया है। सभी कंटेंट को धीरे-धीरे यहाँ पर अपलोड किया जाएगा दोस्तों। अभी हमारा ये एप्लीकेशन एकदम न्यूली लॉन्च्ड है, तो यहाँ पर आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं देखने को मिलेगी, बट जितनी भी हमारे पास अवेलेबल कंटेंट है वो अभी हमने आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया है। जैसे एसे कैसे लिखना है, नोट्स कैसे बनाने हैं, इंपॉर्टेंट एसे कौन-कौन से हो सकते हैं। फिर आर्ग्यूमेंट में आप देखेंगे आर्ग्यूमेंट कैसे लिखना है, रिपोर्ट में देखेंगे आप रिपोर्ट कैसे लिखनी है, प्रेसी में आप देखेंगे प्रेसी कैसे लिखनी है। तो इस तरीके की जो बेसिक इंफॉर्मेटिव वीडियो है वो अभी तक हमने यहाँ पर कंटेंट दिया है। धीरे-धीरे यहाँ पर आपको नया कंटेंट जरूर देखने को मिलेगा।
तो ये है हमारा पेपर टू का कंटेंट। उसके बाद यूट्यूब की टाइल है, तो यहाँ पर आप यूट्यूब पर स्ट्रेटेजी वीडियो 2024 की, 23 की, 150 डेज, 100 डेज की जो भी स्ट्रेटेजी है वो आप यहाँ पर दे सक, देख सकते हैं आसानी से। और लास्ट है हमारा पीवाईक्यू एनालिसिस का एक टाइल। इसमें क्या है कि दोस्तों आपको CAPF के जो भी एग्जाम हमारे हुए हैं जैसे 2023, तो उसके साइंस के एनालिसिस, यानी कि जो आप यूट्यूब पर देखते हैं हम सोर्स वीडियो के बारे में डिस्कशन करते हैं, तो वो एक कंपाइल्ड फॉर्म में आप एक जगह आसानी से देख सकते हैं। मान लीजिए आपको 2023 के ज्योग्राफी के एनालिसिस को देखना है तो यूट्यूब पर हमें सर्च करना पड़ता है, बट यहाँ पर आपको वो एक फोल्डर में गिवन है, आप जब चाहें तब यहाँ पर इसको आकर देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। इसी तरीके से CAPF 2022 के यहाँ पर जो है एनालिसिस देखने को मिलेंगे। धीरे धीरे दोस्तों इसे पूरा कवर किया जाएगा, हम सभी एग्जाम्स के एनालिसिस को यहाँ पर कवर करने की कोशिश करेंगे। इसी तरीके से CDS में आप देख सकते हैं C D S two twenty twenty three, C D S one twenty twenty three, तो सारे एनालिसिस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो अभी जो एनालिसिस यहाँ पर नहीं कवर किए गए हैं फ्यूचर में उनको कवर किया जाएगा। धीरे धीरे सब चीजों पर काम करेंगे और इस एप्लीकेशन को एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बनाएंगे दोस्तों हमारे CAPF और CDS कैटेगरी में। लास्ट टेन ईयर का एनालिसिस देख सकते हैं कि किस तरीके से कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आए हैं, तो वो सभी एनालिसिस आपको यहाँ पर इजीली देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपके सारे कंटेंट को बहुत ही डिसिप्लिन के साथ यहाँ पर डिवाइड किया है, ताकि ना तो आपको कोई कंफ्यूजन देखने को मिले, ना ही आपको कोई प्रॉब्लम हो। ऊपर यहाँ पर आप पेड कोर्सेज में हमारे पेड कोर्सेज देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर गेम चेंजर हम लोग अभी रन कर रहे हैं, तो पेड कोर्सेज में गेम चेंजर और उसकी इंफॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर आप उसका कंटेंट देख सकते हैं, अभी इसे अपलोड करना बाकी है। ठीक है, इसकी इंफॉर्मेशन आप हमारे telegram channel से ले सकते हैं। और यहाँ पर जो है टेस्ट सीरीज का एक सेक्शन है दोस्तों, इस टेस्ट सीरीज के सेक्शन में अभी टेस्ट सीरीज अपलोड करनी बाकी है। फ्यूचर में आपको यहाँ पर एक टेस्ट सीरीज का नया कोर्स देखने को मिलेगा जिसे हम जल्द ही लॉन्च करेंगे। ठीक है, ये आपका टेस्ट सीरीज रहा। तो ये है पूरी नौ टाइल्स और उसकी इंफॉर्मेशन। अगर आपको किसी तरीके की कोई हेल्प चाहिए, आप हमसे बात करना चाहते हैं, तो यहाँ हेल्प सेक्शन में आप अपना मैसेज लिखेंगे दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आप ऊपर देख रहे हैं तीन डॉट्स, ठीक है, इन तीन डॉट्स पर क्लिक करके आप यहाँ पर नीचे हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम पर, हमारे यूट्यूब पर। एक क्लिक पर आप यूट्यूब और टेलीग्राम पर पहुंच जाएंगे। आपके कोई डाउट्स हैं, आपने हमसे कोई डिस्कशन करना है, हेल्प चाहिए, तो आप यहाँ पर उन्हें मेंशन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है पूरी आपकी एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन। उम्मीद करता हूं आपको ये एप्लीकेशन समझ में आई होगी कि इसमें कैसे क्या चीज़ें हम कवर कर रहे होंगे, और आशा करता हूं कि दोस्तों ये एप्लीकेशन आपके लिए बहुत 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 हेल्पफुल होने वाली है। हमारे CAPF CDS category में ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बनने वाला है। और इसमें अगर आपको कोई भी क्वेरी चाहिए, कोई भी फीडबैक है, कोई भी इशू है दोस्तों, तो आप हमें प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें और बताएं कि आपको ये एप्लीकेशन कैसी लगी, आपको कितनी हेल्पफुल लगी। आपके हर तरीके के फीडबैक पर काम किया जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद दोस्तों।